नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 7 दिसंबर मंगलवार दोपहर सवा बारह बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने वेडिंग कारोबार को डरा दिया है। आशंका है कि तेजी से बढ़ते केसों को देखते हुए सरकार जल्द ही बंदिशें लगा सकती है। ऐसे में वेडिंग कारोबार लगातार तीसरे सीजन से वंचित रह सकता है। इस साल में तेरह दिसंबर तक लगातार सावे हैं। इसके बाद मलमास चौदह जनवरी को खत्म हो जाएगा और अप्रैल तक लगातार सावे हैं। इस दौरान करीब डेढ़ से दो हजार शादियां हैं। भरतपुर मैरिज होम समिति सचिव जितेंद्र गोयल ने बताया कि नई बुकिंग पर वर वधु के परिजन असमंजस में आ गए हैं। कुछ बुकिंग टल भी गई है, कुछ शादियां होटलों में शिफ्ट हुई है। अफीम और शराब तस्करी के साथ ही जोधपुर में अब विदेशी करेंसी की तस्करी भी होने लगी है। प्रवर्तन निदेशालय ने मुंबई एयरपोर्ट पर एक युवक को एक करोड़ बयालीस लाख की विदेशी करेंसी के साथ पकड़ा है। पकड़ा गया युवक जोधपुर का है और जोधपुर से वो विदेशी करेंसी लेकर दुबई जा रहा था। जोधपुर से मुंबई पहुंचते ही डीआरआई की टीम ने उसके सामान की जांच की तो बड़ी संख्या में विदेशी करेंसी बरामद की गई। उसे बैग सौंपने वाले युवक को भी पकड़ा गया। सवाई माधोपुर में विक कैट शादी की रस्में आज से शुरू हो रही हैं। आज शाम संगीत सेरेमनी होगी। विक्की और कैटरीना दोनों की फरमाइश पर इवेंट कंपनियों ने खास तैयारी की है। दोनों कपल की फरमाइश पर 700 साल पुराने इस किले का हेरिटेज लुक में डेकोरेशन हुआ है। सूत्रों के अनुसार विक्की के बारात को लेकर भी तैयारी शुरू हो चुकी है। वे कैटरीना को लेने सात घोड़ों की बग्घी से जाएंगे। ये सभी घोड़े सफ़ेद होंगे। इसके अलावा इन दोनों की सिक्योरिटी का जिम्मा सलमान खान के बॉडीगार्ड शेरा की कंपनी देखेगी। एसीबी की ओर से सौंपी गई भ्रष्टाचार की जांच को लेकर राजस्थान कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन और सहकारिता विभाग के अफसर आमने सामने हो गए हैं। एसीबी को आरसीडीएफ के माध्यम से बनाए गए नवनिर्मित गोविंदगढ़ दूध प्लांट, मालपुरा स्थित पैकिंग प्लांट और बिना जरूरत नया भवन बनाकर सात नई लैब बनाने में हुए भ्रष्टाचार को लेकर आठ महीने पहले शिकायत मिली थी। एसीबी ने परिवाद दर्ज कर लिया, परंतु उन्हें संबंधित अधिकारी दस्तावेज उपलब्ध नहीं करवा रहे हैं। अब उन्हें चेताया गया है कि अगर दस्तावेज नहीं दिए तो दोषी अफसर को एक साल कैद की सजा हो सकती है। शेखावाटी में मौसम साफ होने के साथ सर्दी का असर अचानक बढ़ गया है। अंचल के फतेहपुर कृषि अनुसंधान केंद्र में एक ही रात में तापमान में साढ़े चार डिग्री की गिरावट दर्ज हुई है, जो मंगलवार अल सुबह तीन पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया। वहीं सुबह सुबह कोहरा भी पहले की अपेक्षा बढ़ा हुआ नजर आया। इससे सर्दी में बढ़त व दृश्यता में कमी रही। सर्दी से बचने के लिए लोग खुद को पूरी तरह से गर्म कपड़ों में ढके दिखे होने के साथ जहां तहां अलाव जलाकर भी सर्दी से बचने के जुगाड़ करते दिखे। इस बीच खबर है कि प्रदेश के अंदर दिसंबर के दूसरे सप्ताह में तेज सर्दी पड़ेगी। कोटा अब नगरीय नियोजन की मिसाल बनने जा रहा है। अगले आठ से दस माह में शहर में ऐसे विश्व स्तरीय काम दिखेंगे जो दूसरे शहरों के लिए उदाहरण होंगे। चंबल रिवर फ्रंट पर बन रहे अजूबे हर किसी के आकर्षण का केंद्र होंगे। चंबल नदी पर 700 करोड़ रुपए की लागत से तैयार हो रहे इस रिवर फ्रंट में दुनिया की सबसे बड़ी घंटी, देश की सबसे बड़ी संगमरमर की प्रतिमा, देश का पहला एलईडी गार्डन और, और देश का सबसे बड़ा नंदी समेत कई अजूबे दिखेंगे।
दौसा जिले में श्रम विभाग ने महिला से श्रमिक डायरी रिन्यू कराने की आड़ में चार सौ छियासी रुपये वसूल लिए, जबकि वास्तविक शुल्क साठ रुपये ही है। महिला ने निर्धारित शुल्क से चार सौ छब्बीस रुपये अधिक लेने पर विरोध दर्ज कराया, लेकिन सुनवाई नहीं होने पर न्याय के लिए जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग का दरवाजा खटखटाया। दोनों पक्षों को सुनने के बाद आयोग के अध्यक्ष राम सिंह मीणा ने श्रम विभाग को अधिक शुल्क लेने का दोषी ठहराया। इसमें अधिक राशि चार सौ छब्बीस रुपये जमा कराने की तिथि चौबीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस से अदायगी तक नौ प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज व पाँच हजार रुपये जुर्माना किया। प्रदेश में 10 साल के लंबे इंतजार के बाद किसानों को पचहत्तर हजार बिजली कनेक्शन दिए जा रहे हैं। ये बिजली कनेक्शन सीएम अशोक गहलोत के पिछले कार्यकाल के वक्त 2012 से पेंडिंग चले आ रहे थे। उन्हें मंजूर करने का काम अब पूरा किया जा रहा है। सीएम गहलोत ने अपने पिछले राज्य के बकाया कृषि कनेक्शन जारी करने के निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही सभी तैंतीस जिलों के किसानों को खेतीबाड़ी में सिंचाई के लिए दिन में बिजली देने का भी फैसला लिया गया है। फिलहाल सत्रह जिलों में बिजली सप्लाई शुरू हो गई है। जयपुर के मुहाना थाना इलाके में कार का शीशा तोड़कर करीब दो लाख पचहत्तर हजार रुपए का सामान चोरी करने का मामला सामने आया है। इस पर पुलिस ने चोरी का मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने बताया कि मुकदमा दिनेश कुमावत, जो कि सुमेर नगर मुहाना का रहने वाला है, उसने दर्ज कराया है। शिकायत में उन्होंने बताया कि वो शनिवार को राधा कृष्ण मैरिज गार्डन में आयोजित आशीर्वाद समारोह में गए थे, जहां पर उनकी कार पार्किंग में खड़ी थी। गाड़ी में सोने के आभूषण सहित अन्य सामान था। जब लौटे तो गाड़ी का कांच टूटा हुआ था। उसमें रखे सोने का कानों का सेट और पेंडल चैन सहित काफी सामान चोरी हो गया। आरएलपी सुप्रीमो व नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल ने सोमवार को संसद में चर्चा के दौरान बोलते हुए जोधपुर एम्स हॉस्पिटल निदेशक की कार्यशैली को लेकर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि जोधपुर एम्स में हुई नियम विरुद्ध भर्तियां, इसके बाद उत्पन्न स्थिति, एम्स निदेशक गैर जिम्मेदाराना रवैये और यहां के एक डॉक्टर के सुसाइड कर लेने के मामले की केंद्र सरकार को जांच करानी चाहिए। आरएलपी सुप्रीमो व नागौर सांसद बेनीवाल ने कहा कि पिछले कुछ सालों में एम्स जोधपुर में संविदा आधारित भर्तियों में भारी गड़बड़ियां हुई है। वहां मनमर्जी से भेड़ बकरियों की तरह युवाओं को भर्ती किया गया है। केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलात मंत्रालय ने दरगाह कमेटी के नाजिम अशफाक हुसैन का इस्तीफा तुरंत प्रभाव से स्वीकार कर लिया है। उनके स्थान पर मंत्रालय में ही सचिव शादान जेब खान को अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। इसके आदेश सोमवार को दरगाह कमेटी के सदर अमीन पठान सहित विभिन्न अधिकारियों को भी पहुंचे। मंत्रालय में अपर सचिव मोहम्मद नदीम द्वारा जारी आदेशों के अनुसार मंत्रालय के सक्षम प्राधिकारी की स्वीकृति से अशफाक हुसैन नाजिम दरगाह ख्वाजा साहब अजमेर का इस्तीफा तत्काल प्रभाव से स्वीकार कर लिया गया है।
दिसंबर को जयपुर में प्रस्तावित रैली को लेकर जिलों में पहुँचने वाले प्रभारी मंत्रियों को अपनों के ही विरोध का सामना करना पड़ा। रैली में भीड़ जुटाने के लिए 30 प्रभारी मंत्रियों को 33 जिलों में भेजा गया था। इस दौरान सोमवार को टोंक में मंत्री सालेह मोहम्मद की कार को पैरा टीचर्स ने घेर लिया। वे पुलिस बल से धक्का मुक्की प्रदर्शन कर स्थायीकरण की मांग कर रहे थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।